दोस्तों second hand यानि renewed PC के बारे में हम लोग बार बार बात कर रहे हैं आप लोग की काफी comment आ रहे हैं कि renewed के अंदर यानि second hand के अंदर कम से कम 8th generation और 9th generation PC के बारे में बताईए क्योंकि जैसे कि आप लोग को पता भी होगा Intel ने announce कर दिया है कि 8th generation से आप Windows 11 को install कर सकते हैं इसलिए 8th generation और 9th generation का PC के बारे में बताईए ताकि हम लोग legally Windows 11 उसके अंदर जो है कभी भी install कर सके वीडियो बिल्कुल उसी के बारे में होने वाला है इसके अंदर हम 8th generation और 9th generation के ही PC के बारे में बात करेंगे जिस पर आप legally Windows 11 जो है आप install कर सकते हैं, reinstall कर सकते हैं और उस पर एक बहतर धन से काम कर सकते हैं क्योंकि 8th generation और 9th generation पर काम आज भी बहुत अच्छे लेबल से होते हैं तो समझने के लिए वीडियो के साथ लाज तक बने रहे हैं वीडियो को लाइक कर दे, share कर दे और प्लिस कमेंट करना ना भूले कि नेक्स वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए क्योंकि आप लोग के कमेंट के अधार पर ही तो वीडियो आती हैं ये सारी की सारी आईए दोस्तों हम लोग बात करते हैं एमेजोन से खरीद रहे हैं और उन लोगों का जो reply आ रहा है बहुत ही satisfaction वाला result आ रहा है बहुत ही ज़्यादे लोग पसंद कर रहे हैं इसलिए मैं बार-बार इसको ले करके आ रहा हूँ और ये renewed PC ही है और इसके अंदर जो है i3 का 8th generation processor लगा हुआ है 2.5 GHz पर काम करेगा जो की एक बहतर धंसे आप normal official work करना चाहते हैं आपकी दुकान है market में छोटी मोटी online काम करना चाहते हैं Photoshop Coral Draw चलाना चाहते हैं उस पर छोटे मोटी फोटो प्रोसेसिंग का काम करना चाहते हैं या फिर Coral Draw और Marys Card वगर डिजाइन करना चाहते हैं चोटे मोटे Biner Pump Plate वगर डिजाइन करना चाहते हैं इन सब कामों के लिए जितने सारे PC मैं बता रहा हूँ ये सारे के सारे बिलकुल भी capable हैं आप इस पर बिलकुल भी आप अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं i3 8th generation का प्रोसेसर के साथ में 8GB RAM है इसके अंदर और 240GB SSD है जो कि अगर इससे ज़्यादे की जरूत है तो आप external hard drive अगरे रख सकते हैं Windows 11 के साथ में आएगा MS Office भी इसके अंदर लगा हुआ है USB 3.0 इसके साथ में आता है Vizia port के साथ में भी आएगा और HDMI port के साथ में आएगा जिससे आप जो है डायरेक्ट दो डिस्प्रे लगा करके भी आप इसको simultaneous यूज़ कर सकते हैं या फिर जो है आप इन में से कोई सबी डिस्प्रे लगा करके आप इसको बहतर धन से काम कर सकते हैं प्राइस बहुत अच्छा है मात्र 12,500 रुपे है जिनका बजट कम है उनके लिए ये PC बहुत अच्छा हो सकता है उसके बाद जो दूसरा है मॉडल बिल्कुल भी ही वही है डेल आप्टिलेक्स का 3060 टीनी ही है इसके अंदर भी वही प्रोसेसर लगा हुआ है इसके अंदर रैम बढ़ा दी गई है यानि श्टोरिज दोनों ही बढ़ा दिया गया है 16GB रैम और 480GB का जो है इसके अंदर SSD लगा हुआ है Windows 11 के साथ MS Office सबकुछ इसके अंदर जो है आपको मिलेगा बिल्कुल वही है बस इसके अंदर 16GB RAM, 480GB यानि कि अलग से आपको कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है बहतर धंग से आप इस पर काम कर पाएंगे 16GB RAM बहुत होता है और इसका प्राइस मात्र 15,000 रुपे है इस बजट के अंदर बिल्कुल आप इसको बाई कर सकते हैं बहुत अच्छा PC आपके लिए हो सकता है बाकि Next की अगर बात करें तो वो थोड़ा सा इससे उपर वाला वर्जन है यानि Dell Optilex का 3070 है यानि 3070 है इसके अंदर Tini Desktop इसके अंदर जो लगा हुआ है प्रोसेसर वो i3 का 9th जनरेशन प्रोसेसर लगा हुआ है जो 3.1 GHz पर काम करेगा थोड़ा और बहतर काम करने के लिए आप इसको भाई कर सकते हैं 8GB RAM के साथ 240 GV SSD के साथ Windows 11 MS Office 3.0 USB के साथ में भीज ये HDMI सब कुछ के साथ में इसके प्राइस के अगर हम बात करें तो 15,400 रुपे आज की रिट में अगर इस वक्त का प्राइस अगर ये रहा तो पिछला वाले से बहुत ही बहतर है कि आप ये वाला मॉडल भाई कर लिजिए भले ही 8GB के साथ में है लेकिन इसका प्रोसेसर बहुत अच्छा है आप इस पर बहुत अच्छे लेवल से काम कर सकते हैं आज के रेट में भी ये बहुत ही 9th generation जो Intel का है धरले से आज भी चल रहा है उसके बाद जो अगले मॉडल के अगर हम बात करें तो वो भी 3070 का ही है इसका storage चेंज हो जाएगा i3 9th generation ही है 16GB RAM में जिनको चाहिए 480GB SSD में चाहिए Windows 11 के साथ में ये आपको पढ़ जाएगा 18,000 रुपे तो दोनों ही storage बढ़ जा रहा है तो इस तरीके का जो budget आपके हिसाब से सिर्फ बैठ रहा है वो ऐसे 8th generation, 9th generation दोनों ही बहुत अच्छे हैं लेकि 9th generation लेते हैं तो ये बहुत ही आपको powerful मिल जाएगा तो आपका budget अगर 12,000 से 12,000 के आसपास है तो 8th generation का पहला वाला model ले लिजिए अगर 15,000-16,000 तक पहुँच रहे हैं तो 9th generation ले लिजिए इस वक्त price बहुत अच्छा चल रहा है और इस पर आप लग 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 अभी जो चल रहे हैं वो सारे ही काम चल सकते हैं आप अपने घर में बच्चों के लिए लेना चाहते हैं कोई LED TV वगएर है उसमें लगाना चाहते हैं तो ये सारे PC बहुत अच्छे आपके लिए हो सकते हैं बाकि next की अगर हम बात करें तो आजाते हैं असूस के अंदर high performance mini PC बहुत अच्छे success हो रहे हैं मार्केट से बहुत अच्छा reply का आ रहा है लोग बहुत अच्छा मान रहे हैं प्राइस के हिसाब से configuration बहुत ही वहतरीन है ये i7 का 8th generation processor के साथ में है कहीं न कहीं बहुत अच्छा configuration है RGB DDR 4 RAM लगा हुआ है और M.2 इसके अंदर 256GB SSD लगी हुई है इसकी speed बहुत अच्छा है अगर यहां तक पहुँच रहे है 20,000 तक का अगर आपका budget है तो आप जो है अगर 18,000 तक पहुँच रहे हैं 9th generation में तो बहतर होगा कि i7 का 8th generation ये model ले ले लिजिए क्योंकि इसके अंदर DDR 4 RAM भी लगा हुआ है और उसके साथ में M.2 का इसके अंदर SSD मिल जा रही है जिससे speed इसकी बहुत अच्छी आपको देखने को मिल जाएगी Windows 11 के साथ में MS Office, Wi-Fi वगर सब कुछ इसके अंदर आपको include मिलने वाला है और Type-C भी इसके अंदर मिल रहा है Type-C से आप display भी आउट ले सकते हैं और HDMI से 4K का जो है आप इससे output निकाल सकते हैं जोकि बहुत अच्छा configuration इसका है मातर 20,000 रुपे में ये आपको मिल जाएगा तो कहीं न कहीं एक बहुत अच्छा PC हो सकता है अगर इस टाइम के ही साफसे क्योंकि इसके अंदर latest सारी चीज़े हैं उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा और अपग्रिट चाहिए आपको तो model SIM है i7 8th generation processor भी वही है RGB RAM भी है इसके अंदर 512 GB SSD आपको लग करके मिल रही है 11 के साथ में बाकी सारी चीज़े वही है और इसका प्राइस जो है इस वक्ती 2500 रुपे में आपको मिलेगा तो कहीं न कहीं स्टोरेस थोड़ा सा अगर आपको जादे चाहिए तो आप ये वाला model भाई कर सकते हैं तो 256 GB के साथ में चाहिए तो पिछले वाला model baş कर सकते हैं और 512 GB के साथ में चाहिए तो ये वाला model भाई कर सकते हैं जो अगर हम यहां पर डिफरेंस की बात करें कि जो डिल का जो टीनी है उसमें और इसमें क्या फर्ख है तो इसके अंदर बहुत ही फर्क है अगर बजट कम है, तो आप उसको भी बाय कर सकते हैं, प्रट्रिकली प्रोब्लम नहीं है, दोनों ही एक अच्छे लेबल के काम करने वाले हैं, तो दोस्तों ये वीडियो इंफर्मेशन आपको कैसा लगा, प्लीज आप कमेंट में ज़रूर बताएं, इसी प्रकार कि बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूँ, आपका दिल सुबहुत।